नो एंट्री का सीक्वल, नो एंट्री में एंट्री के प्लानिंग लंगे समय से की जा रही है इसी बीच खबर आई है कि सल्मान फान ये फिल्म करने से इंकार कर दिया है और उनकी जगर वितिक रोषन ने ले ली है रितिक रोशन से जुड़े सूत्रों ने इस बात का खंड़न किया है उनका कहना है कि भले ही रितिक रोशन के हाथ में इस समय कोई भी फिल्म नहीं है लेकिन वे नो एंट्री का सीक्वल नहीं कर सकते हैं और ये महस अफवाह है फिल्म के निर्देशक और लेखक अनीस बसमीर लंबे समय से नो एंट्री में एंट्री के सीक्वल की स्क्रिप्ट पर काम कर रहे थे लेकिन सल्मान ने फिल्म करने से मना कर दिया उन्हें स्क्रिप्ट मन मताबिक नहीं लगी और वे डबल रोल करना भी नहीं चाहते